हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। ठीक है, तो भाई हम शुरू करेंगे हमारी जो यूनिट है पोलराइजेशन, पेपर नंबर सेकंड। कौन सा ये हमारा BSc2ndyear third 4thsem के लिए, सॉरी, ठीक है, bsc2ndyear 4thsem के लिए unit number second, unit number third और पेपर सेकंड हम शुरू कर रहे हैं पोलराइजेशन। ठीक है, बुक देख लीजिए, हमारे आर्चंद के हमारे पास बुक है। ठीक है, हमारी बुक उसका क्या नाम है, ऑप्टिक्स हम लेके चल रहे हैं। ठीक है, तो यूनिट नंबर थर्ड शुरू कर रहे हैं हम सबसे पहले पोलराइजेशन। ठीक है, पोलराइजेशन के टॉपिक है ये बहुत सारे, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो हम शुरू करते हैं भाई हमारी यूनिट। देखो हमारे चैप्टर का नाम क्या है, polarization of light waves and double refractions. ठीक है, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि पोलराइजेशन का मतलब क्या होता है। तो हम देखते हैं कि भाई पोलराइजेशन क्या है। तो देखो पोलराइजेशन क्या है, the phenomena of restricting the vibration of light. क्या करना, रिस्ट्रिक्ट मतलब किसी चीज़ को रोकना, द वाइब्रेशन ऑफ लाइट, ठीक है, ऑन अ पर्टिकुलर डायरेक्शन, मतलब कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में एक लाइट को क्या करना, रोकना। ठीक है, perpendicular to the propagation of light wave is called polarization of light. तो देखो ये हमारे पास लाइट है जो कि अनपोलराइज लाइट है। ठीक है, ये हर डायरेक्शन में देखो, हर डायरेक्शन में प्रोपोगेट कर रही है, यही मान लीजिए आप। ठीक है, ये हमारे पास क्या है, अनपोलराइज लाइट है। ठीक है, तो ये हमने क्या लगा दिया, एक पोलराइजर लगा दिया। क्या सेट किया हमने, एक पोलराइजर लगा दिया। तो पोलराइजर क्या करेगा, इसको रिस्ट्रिक्ट कर देगा कि भाई ये एक ही डायरेक्शन में चले, एक ही पर्टिकुलर डायरेक्शन में हो। ठीक है, तो देखो ये सभी किसमें है, स्ट्रेट लाइन में है। ठीक है, फिर ये आगे चल रहा है, फिर ये देखो ये हमारे पास क्या आ गई, पोलराइज्ड लाइट आ गई। ठीक है, पोलराइजर लाइट आ गई। उसके बाद में क्या लगा होता है, एनालाइजर। एनालाइजर क्या होता है, किसी भी चीज़ को एनालाइज करना। ठीक है, तो हमारे पास क्या हो गया, एनालाइजर लगा हुआ है। ठीक है, फिर एनालाइजर में क्या होगा हमारे पास कि एनालाइजर भी पास कर देगा, क्योंकि एनालाइजर भी इसी डायरेक्शन में लगा हुआ है, ऐसे ही लगा हुआ है वो। ठीक है, मतलब कि ऐसे पैरेलल है ये। ठीक है, तो ये हमारे पास लाइट आ जाएगी। तो हमारे पास कैसी लाइट आ गई, पोलराइजर लाइट हमारे पास आ गई। ठीक है, तो अब आप डेफिनेशन समझिए, the phenomena of restricting the vibration of light on a particular direction. ठीक है, देखो अब ये इस डायरेक्शन में, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रही है और क्या है, perpendicular to the propagation of light. Propagation के साइड में होता है, ऐसे हो रहा है प्रोपोगेशन। देखो इसको हम बोलते हैं ना प्रोपोगेशन, तो ये हो रहा है इसका। ठीक है, तो ये प्रोपोगेशन ऑफ लाइट के तो परपेंडिकुलर है ना, ये, ये जो लाइन है ये इसके क्या है, परपेंडिकुलर हम मान सकते हैं। ये देखो ये इसकी क्या है, परपेंडिकुलर हम बोल सकते हैं। ठीक है, तो हम उसको क्या बोलते हैं, पोलराइजेशन ऑफ लाइट बोलते हैं। तो आपको समझ आ गया होगा पोलराइजेशन ऑफ लाइट क्या होता है। अब देखो इसमें एनालाइजर ऐसे लगा हुआ था, एनालाइजर ऐसे लगा हुआ था, लेकिन अगर भाई हमारे पास एनालाइजर ऐसा लगा हो, ठीक है, मतलब इसको हम पैरेलल बोल सकते हैं। मतलब इसको हम क्या बोल सकते हैं कि जैसे ये किसमें हो जाएगा, ऐसा लगा हुआ, इसके अपोजिट लगा हुआ हो, ठीक है। तो देखो ये अनपोलराइज लाइट है, ये आई, ठीक है, इसमें पोलराइजर में आई, ये हो गई कौन सी लाइट हो गई, ये हो गई पोलराइज लाइट। इसको हम क्या बोल देंगे, हो जाएगी पोलराइज लाइट। लेकिन जब एनालाइजर इसको एनालाइज करेगा तो ये तो आपस में कैंसिल हो जाएँगी ना, क्योंकि एनालाइजर ऐसे लगा हुआ है, पोलराइज लाइट ऐसे है, तो ये आपस में क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी और हमें लास्ट में लाइट नहीं मिलेगी। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे कि हमारे पास लाइट नहीं है, देयर इज़ नो लाइट, ठीक है। तो आपका पोलराइज़र मतलब पोलराइजेशन का मतलब क्या होता है आपको ये समझ आ गया होगा, मतलब कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन हो जाती है उसकी, ठीक है। अब देखो एनालाइज़र ऐसे लगा हुआ है, एनालाइज़र के टाइप होते हैं, एनालाइज़र ऐसे भी लगा हो सकता है, तब भी क्या होगी, कैंसिल होगी ये, ठीक है। देखिए अब देखो इसमें जैसे कि लगा हुआ है इसमें, ठीक है, देखो ये यहाँ से आ रही है, वेव्स आ रही है हमारे पास, ये हमारे पास पोलराइज़र है, इस पोलराइज़र में से ये वेव्स जा रही है, ठीक है। ये एनालाइज़र हमारे पास यहाँ पे लगा हुआ है। तो देखो एनालाइज़र और पोलराइज़र एक जैसे है, मतलब कि सेम है इसमें, ठीक है, इनकी शेप सेम है। तो ये ऐसे जा रहे हैं तो क्या होगा, इसमें जो हमें लाइट मिलेगी लास्ट में, जो हमें यहाँ पे लाइट मिल रही है, there is wave no change in amplitude, कोई भी एम्पलीट्यूड में कोई भी चेंज नहीं हुआ, क्योंकि जैसा पोलराइज़र था वैसा ही एनालाइज़र हमें मिला हुआ है, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट में क्या हुआ, इसने ये हमारे पास लगा हुआ है पोलराइजर, देन एनालाइजर का एंगल इसने चेंज कर दिया। इसमें ऐसे था, एनालाइजर का चेंज एंगल इसने ऐसे चेंज कर दिया, ऐसे था ना, ऐसे चेंज कर दिया, ठीक है। तो इसमें से लाइट्स आ रही है, लाइट्स वेव्स आ रही है, लेकिन अब की बार इसने एंगल चेंज कर दिया तो वेव्स जो हाँ कुछ वेव्स होंगी वो क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो जाएंगी, कुछ वेव्स क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो जाएंगी। तो क्या होगा यहाँ पे, वेव्स ऑफ डिक्रीज एम्पलीट्यूड, तो हमें वेव्स मिलेंगी जिनका एम्पलीट्यूड थोड़ा क्या हो चुका होगा, डिक्रीज हो चुका होगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट थर्ड केस में इसने क्या कर रखा है, इसमें देखो इसने क्या कर रखा है कि ऐसे था ना, इसको बिल्कुल ऐसे कर दिया, ठीक है। जैसे मैंने लिया था शुरू में, मैंने ऐसे लिया था फर्स्ट वाला, फिर सेकंड वाला मैंने ऐसे कर दिया था, तो इसमें भी ऐसे ही कर रखा है। तो इसमें आई आई, लेकिन अब की बार तो बिल्कुल ही अपोजिट कर दिया इन्होंने, तो सारी वेव्स क्या हो जाएंगी, कैंसिल हो जाएंगी और देयर इज़ नो वेव, और हमें कोई भी वेव यहाँ पे नहीं मिलेगी। और आप बुक की डेफिनेशन भी देख सकते हो, the phenomena of restricting the vibration of a wave in a particular plane is known as polarization, ठीक है। आपको समझ आ गया होगा आई होप। और एक बात और, जो टर्मिलिन क्रिस्टल होता है वो एज अ पोलराइज़र काम करता है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पे हमने इस वाले क्रिस्टल का क्या कर रखा है, यूज़ कर रखा है, ठीक है। तो ये तो छोटी सी इंट्रोडक्शन थी बिल्कुल ही कि पोलराइजेशन का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो आप इसको देख लेना, आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। Thanks for watching.